सो, आप Closing Calls देख रहे हैं और बाजार में लगातार तीसरे दिन ये गिरावट है और अब इंडेक्स फिसल कर उन्नीस तीन सौ के पास भी आ गया है। कल फिच के यू एस मार्केट्स को डाउनग्रेड करने के बाद कल भी हमने एक बड़ी आ, हमने बड़ी एक गिरावट देखी थी और आज ये दूसरा दिन है जब शार्प गिरावट आ रही है। लेकिन रेंज से तो हम पिछले आठ दिन से चल रहे हैं और पिछले तीन दिन से गिरने का ट्रेंड भी बना हुआ है। एफ आई एस की सेलिंग भी दिख रही है। इस वक्त आप इंडेक्स के अगर इंडेक्स सेक्टोरियल वाइज बोले, पचास में से निफ्टी के चवालीस स्टॉक्स लाल निशान में है। सिर्फ फार्मा स्टॉक है, फार्मा सेक्टर है जो इस वक्त हरे निशान में स्ट्रेंथ के साथ बना हुआ है। सन फार्मा जिसके अभी नंबर आए वहां पर दो परसेंट की तेजी है। डिविस लैब जैसे काउंटर्स में मूव है, लेकिन उसके अलावा आप निफ्टी को चार हफ्ते के निचले स्तर पर भी देख रहे हैं। एफ आई एस की कल भी एक बड़ी बाइंग भी देखने को मिली। तो अब तक पिछले कई दिनों से हम देख रहे थे, तीन चार दिनों से एफ आई एस का बाइंग मोमेंटम मिसिंग था। एफ आई एस इनफैक्ट बिकवाली कर रहे थे और कल तो ये जो क्वांटम था सेलिंग का वो बढ़कर आया। अठारह सौ के अठारह सौ करोड़ के आपको सेलिंग एफ आई एस की तरफ से देखने को मिली थी और आज भी आपको लग रहा है कि एक सेल का फिगर बड़ा हो सकता है। तीन दिन में लगभग साढ़े चार सौ अंक लुढ़क चुका है निफ्टी और ऐसे ही निफ्टी अगर आप इंट्राडे में बात करें तो उन्नीस तीन सौ के आसपास है और ये इंट्राडे का लो भी है कई महीनों के बाद का भी। रिकॉर्ड स्तर से निफ्टी करीब सात सौ अंक नीचे है क्योंकि बीस हजार ऑलमोस्ट हम टच कर चुके थे, वहां से आपने पिछले सिर्फ दो हफ्तों के अंदर ही ये सात सौ पॉइंट लूज भी कर दिए हैं। बैंक निफ्टी पर भी आप देखें तो वहां पर भी आज सात सौ पॉइंट्स का डेंट है। चवालीस तीन सौ के पास आप देखें तो बैंक निफ्टी का इस वक्त इंडेक्स ट्रेड कर रहा है। सिर्फ फार्मा एक स्पेस है जहां पर आपको अच्छी मजबूती दिख रही है। थोड़े बहुत गेन्स आपको जहां जहां नंबर्स आ रहे हैं वहां दिख रहे हैं। डाबर के भी नंबर्स आए, एक बार उसे एड्रेस कर लेते हैं। मार्जिन यहां पर उन्नीस दशमलव दो से बढ़कर मार्जिन स्लाइटली बेटर हुए हैं और वॉल्यूम ग्रोथ तीन परसेंट देखने को लिया। एफ एम सी जी स्पेस में सबसे बड़ी जो कोशंट होता है देखने वाला वो उनका वॉल्यूम ग्रोथ होता है क्योंकि मार्केट शेयर का ही पूरा मैटर होता है। तो यहाँ पर वॉल्यूम ग्रोथ की एक्सपेंशन जो एक्सपेक्टेशन क्या थी उसके हिसाब से आए नहीं, ये हम बात करेंगे। लेकिन अभी फिलहाल तीन परसेंट वॉल्यूम एक्सपेंशन आपको देखने को मिली है। मुनाफा जो था almost in line numbers, in line set of numbers हैं। अभिषेक
हम्म डेफिनेटली। हालांकि देखिए आज पूरा का पूरा मूड खराब है, उसके चलते और नंबर ठीक आए हैं, मार्जिन भी स्टेबल रखा है, मतलब ठीक ठाक मार्जिन उन्नीस परसेंट के आसपास के मार्जिन अगर हम एफ एम सी जी में कहें तो अच्छी मानी जाती है, तो वो भी स्थिर है।
हम्म रिएक्ट नहीं कर रहा बाजार, करेक्ट, स्टेबल है।
लेकिन बाजार का माहौल के चलते ये शेयर ऊपर जिस तरह से आना चाहिए वो नहीं आ पा रहा है। अगर यही बाजार अच्छा होता तो अब हम देखते कि थोड़ी सी रौनक होती। तो डाबर के नंबर और अपने अब एक्सपर्ट्स को भी जोड़ेंगे और बाजार के आगे की आपकी रणनीति बनाएंगे, क्योंकि आज का जो माहौल है वो थोड़ा सा, कल हमें चिंता हमने देखी थी, लेकिन शायद उम्मीद ये की जा रही थी कि शायद ये गहराए नहीं, लेकिन हम इस बात को लेकर भी हम बातचीत कर रहे थे कि अब बाजार को ना गिरने के लिए ट्रिगर का इंतजार है और ये ट्रिगर इंपोर्टेड है, अमेरिका से आया। हालांकि मॉर्गन स्टैनली ने इक्वल वेट से बढ़ा के रेटिंग ओवर वेट की भारत की, बट ये काम नहीं आ रहा प्रियंका आज के सत्र में।
फन यार, एक्चुअली बाजार में ट्रेडर्स इतने समय से लॉन्ग ट्रेड्स एंजॉय कर रहे थे तो प्रॉफिट बुकिंग का एक मौका मिला है उन्हें, शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करने का एक मौका मिला है लग रहा है।
हाँ करेक्ट, ये बिल्कुल बाजार में दिख रहा है। और अब अगर आप देखें ऊपरी स्तर से तो तकरीबन साढ़े छह सौ अंकों के आसपास की और उन्नीस उन्नीस हज़ार हमने नौ सौ पिचासी के ऊपर के स्तर देखे थे, तो दस पंद्रह अंकों की दूरी रह गई थी बीस हज़ार से, वहां से करीब करीब साढ़े छह सौ अंक नीचे बाजार आ गया है। उन्नीस हज़ार तीन सौ भी आज हमने इंट्राडे में ब्रीफली उसके नीचे गए, वहां से हल्की सी रिकवरी। लेकिन यहां से बाजार में आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए और आखिरी के घंटे में आपको कमाई के मौके कहां पर मिलेंगे, इस पर हमारे तमाम एक्सपर्ट जुड़ गए हैं। फंडामेंटल एक्सपर्ट कुंज बंसल हमारे साथ हैं, साथ साथ आपको चार्ट समझाने के लिए और चार्ट समझा के तमाम शेयरों में कमाई के मौके बताने के लिए दो एक्सपर्ट हमारे साथ हैं, H D F C securities के नागराज शेट्टी और एस एम सी ग्लोबल के क्षितिज गांधी। कुंज, एक सवाल आपसे, तमाम लोग अब ये जानना चाहते होंगे कि कल देखिए तमाम एक्सपर्ट्स ने बातचीत की और ये सेंस निकल के आ रहा था कि शायद ये वन ऑफ है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अमेरिकी बाजारों में हमने एक परसेंट के आसपास ही कल कमजोरी देखी, डाउ में फ्यूचर्स ऊपर थे, लेकिन एशिया में भयंकर कमजोरी है। यूरोप के बाजार जब खुले तो सेंटिमेंट वहां से और कमजोर हुए। क्या आपको लगता है कि यहां से और दर्द अभी बाकी है या फिर एक दो दिन वाला ही मसला है ये?
जी हाँ, इतने सिंपल क्वेश्चन का बहुत सिंपल जवाब भी काश होता तो हम सब लोगों के लिए बाजार में बहुत अच्छी बात होती, पर पर अनफॉर्चुनेटली वैसा होता नहीं है। तो it depends कि वन ऑफ की आपकी डेफिनेशन क्या है। वन ऑफ की डेफिनेशन एक दिन है या एक हफ्ता है, उस पर डिपेंड करेगा। पर अगर आप देखें तो नेट नेट एक तो सबसे पहले तो ये काफी डिस्कस हो चुका है कि बहुत जरूरत थी कि यू एस कंट्री की मैक्रो इकोनॉमिक नंबर्स को देखते हुए उनका जो क्रेडिट रेटिंग चल रहा था वो अनसस्टेनेबल था और उसका डाउनग्रेड होना था। अब उसके चलते मुझे लगता है कि बाकी सारी इमर्जिंग इकोनॉमीज को फायदा होगा, क्योंकि कुछ ना कुछ पैसा यू एस मार्केट से निकलेगा डाउनग्रेड के बाद और वो बाकी इकोनॉमीज में जाएगा, उसमें से कुछ इंडिया में भी आएगा। ठीक है, वो हो सकता है थोड़ा सा मीडियम टर्म में वो हो, इसलिए शॉर्ट टर्म में ये है कि बाजार में अब हम आते हैं बाजार के पर्सपेक्टिव पे भी जो आप बात कर रहे थे कि हम अगर मार्च के लो से जो मेरे ख्याल से करीब सोलह हजार आठ सौ निफ्टी था, तब से निन्यानवे का फेर वाला बीस हजार को हम बस छूने से रह गए और उसके पहले ही बाजार ने कहा कि नहीं मैं तो नहीं जाता, मैं वापस नीचे जा रहा हूँ।
जी
तो एनीवे नेट नेट करीब करीब पंद्रह सोलह परसेंट की रैली बाजार में पिछले तीन महीने में आ गई, जो तीन महीने के छोटे समय में बहुत शार्प रैली है।
राइट
तो ऐसे में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपका रिस्क की तरफ ज्यादा बढ़ जाता है इतने शार्प मूवमेंट के बाद और रिटर्न की तरफ कम। तो कुछ ना कुछ फैक्टर्स मुझे लगता है सेंटिमेंटल बाजार ढूंढ रहा था।
राइट बिल्कुल। कुंज, आपके साथ चर्चा जारी रहेगी। Sorry to stop you in between, कुछ और रिएक्शंस भी ले लेते हैं क्योंकि uh, हमारे साथ हमारे पैनलिस्ट भी जुड़ गए हैं और हमारे साथ अब संजीव भसीन भी जुड़ गए हैं मार्केट के इस फॉल पर बात करने के लिए। संजीव जी, गुड आफ्टरनून। ये बात तो ठीक है, अभी कुंज भी जैसे बात कर रहे थे कि एक शार्प रैली देखी हमने, उन्नीस हजार का उन्नीस हजार से बीस हजार का जो सफर था वो सिर्फ बीस दिन में तय कर लिया था, तो थोड़ा बाजार ब्रीदर ले रहा है इस वक्त। ट्रेडर्स को आप क्या बताना चाहेंगे, क्या ये एक नी जर्क रिएक्शन है? इंडिया को कितना इंपैक्ट पड़ता है फिच के इस डाउनग्रेड से, कैसे इस वक्त अप्रोच करना चाहिए मार्केट्स को?
हाँ, गुड आफ्टरनून प्रियंका जी। शायद आप थे ही नहीं मार्केट में जब मैं था। दो हज़ार सात में भी ऐसा केओस हुआ था। One week before Lehman Brothers went zero, S and P came and upgraded their rating. Rating agencies are are only hogwash. They react when the market when the water has flown under the bridge. ये एक साल पहले करते तो पता लगता। The Fed has already raised rates. You have cut the fiscal deficit. You are cutting the balance sheet. This is an opportunity to buy. You आप एक तरफ डेट डाउनग्रेड कर रहे हो, एक तरफ आप डॉलर और बॉन्ड यील्ड बढ़ा रहे हो। Most absurd move, it won't last more than two days. Monday onwards market will be rocking. इस महीने में मेरे हिसाब से बीस हजार एक बार जरूर टच करेगा, प्योरली ऑन the back के लेफ्ट आउट फीलिंग ह्यूमंगस है। Secondly, look at the result, Apollo Tyre, M R F, you name the company. तो ये मौका है अच्छे शेयर लेने का। आप कहें तो मैं तीन चार नाम लूं, इनमें सिप कीजिए, नहीं तो लीजिए, फिर आप मौका चूक जाएंगे।
भसीन साहब, आज का इंतजार कर लें या फिर कल का भी दिन देख लें?
अरे अभिषेक, अगर ये रोज मुझे पता होता तो मैं भी राजा होता। मैं तो यही कह सकता हूँ, कल और आज नहीं आता। जब माहौल खराब है तो भाव आपके साथ है, और जब भाव यहाँ से अगर निफ्टी तीन सौ पॉइंट गया, आप घर घर से बाहर निकलोगे नहीं, और वापस उन्नीस हजार पांच सौ सात सौ गया तो फिर आप लेने को आओगे। So you cannot time the market for the investor. This is an opportunity. Mutual funds are sitting on cash. If they don't buy, by the way, आपके यहाँ मैंने एक सौ बीस पंद्रह अट्ठारह में कहा था India Bull is a no brainer. Today that stock is hitting new highs of one sixty-two. Where is the bearishness? There is <coughs> the periodic E T F flows which are dependent on dollar, but वो ही आपके लिए मौका है। ये दो दिन से ज्यादा लास्ट नहीं करेगी। अगले अगले हफ्ते you will be rocking. मैं आपके साथ मुंबई में चाय पीऊंगा वापस उन्नीस आठ सौ पे।
स्वागत है, आप बम्बई आइए, चाय पीजिए, लेकिन उसके पहले जरा आपको जो लोग सुन रहे हैं ना वो ये जानना चाहते होंगे कि चार पांच शेयर जहां पर आपकी ऐसी नजर है जो आपको लग रहा है कि बहुत आकर्षक होंगे, जरा ये बता दीजिए आप।
I C I C I Bank, best numbers in the banking industry were I C I C I Bank. नौ सौ साठ रुपए में you can't but make money. Second, S B I Life, the largest insurer which is seeing record business और insurance is a no brainer. Third, Apollo Hospital. Apollo Hospital के इस क्वार्टर के नंबर ग्यारह तारीख को आएंगे, which will be, this profit will be more than last half, पूरा इतना बढ़िया रिजल्ट आएगा। And fourth, last but not least, Bharat Electronic, दस हजार करोड़ का कल उनको हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स से ऑर्डर मिला। अगले छह महीने they have an order book which is the highest in the history of the company. डेढ़ सौ रुपए का टारगेट मुझे दिखता है, इसको एक सौ बाईस तेईस में लेने की चेष्टा कीजिए।
ठीक है, बी ई एल पर आपकी कन्विक्शन स्ट्रॉन्ग, तो ये सारे आई सी आई सी आई बैंक, बी ई एल, इन स्टॉक्स को आपको इस समय पर एक्यूमुलेट करने की अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए। संजीव जी यही बता रहे हैं। शुक्रिया संजीव जी आज समय देने के लिए और ये स्टॉक सुझाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो मंडे से आपको फिर से एक बाउंस बैक देगा और बिल्कुल ये बात हम कर भी रहे हैं कि शायद एक नी जर्क रिएक्शन है क्या, ये एक इमीडिएट जो एक यूएस मार्केट से, इंपोर्टेड एक्चुअली रिएक्शन रिएक्शन जो आया हमारे पास।
इंपोर्टेड, हाँ इंपोर्टेड है एक्चुअली। प्रियंका पता है क्या केस है, मतलब मेरा जो सेंस कह रहा है, जिससे आपको नहीं इंतजार था ट्रिगर का कि अब बहुत चल गए बहुत चल गए, सामने कुछ आगे दिख नहीं रहा है।
हाँ। हम्म
और ये वो वाला सिनेरियो कि जब आपका मन भारी हो, किसी बात से आप दुखी हो और कोई आके आपके कंधे पे हाथ रख दे कि क्या हाल है, तो आप जो भरभरा के जो रोते हैं ना <laughs> तो ये ये वो वाली चीज़ लग रही है कि इंतजार था और ये एक ट्रिगर आ गया।
हाँ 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 यही हो यही हो रहा है। आपको पता है अभिषेक, व्हाट्सएप पे इतने ज़्यादा जोक्स सर्कुलेट हो रहे हैं कि कहीं पर भी कुछ भी होता है सबसे पहले गिरते हम ही हैं।
टेंशन में हम ज़्यादा रहते हैं ना, इंडियंस टेंशन ले लेते हैं। अच्छा टेंशन उनकी है, उनके लिए अगर फिच ने कह दिया कि ये स्थिति है तो वो गिर गए, हम उनके दर्द में गिर गए।
हाँ हाँ एग्जैक्ट,
मॉर्गन स्टैनली तो हमारे लिए अच्छी चीज़ कही, इक्वल वेट से बढ़ा के ओवर वेट किया, तो हमारी इकोनॉमी के अपनी जो अंडर करंट है वो कितनी मजबूत है, ताकतवर है।
हम उस पर रिएक्ट नहीं कर रहे हैं। हाँ करेक्ट,
और ये भसीन जी जैसे जो एक्सपर्ट हमारे हैं आके और आपके एड्रेनलिन को, वो रश को बढ़ा देते हैं। ये
राइट, एब्सोल्युटली। चलिए, तो बिल्कुल हौसला तो बनाया संजीव भसीन जी ने भी। शुक्र सोमवार से आप फिर से एक बाजार में फिर से ऊपर की तरफ ट्रेड देखेंगे। आज के चलिए ट्रेड, यानी आज और कल में अब ट्रेड करना कैसे है, अभी कौन से स्टॉक्स हैं जहां पर वैल्यू बाइंग दिख रही है या और शॉर्टिंग के मौके ट्रेडर्स के लिए, ये भी समझ लेते हैं। हमारे साथ हमारे पैनलिस्ट भी बने हुए हैं, टेक्निकल एनालिस्ट भी हैं हमारे साथ। हमारे साथ आज कौन कौन है एक बार आप फिर से समझ लेते हैं और फिर उनसे बात भी करेंगे।
नागराज शेट्टी, क्षितिज गांधी हमारे साथ हैं।
नागराज शेट्टी, हाँ ठीक है, नागराज और क्षितिज है हमारे साथ, चलिए उनसे बात करते हैं।
प्रियंका जी,
Good afternoon to both of you. Nagraj, quickly आपका एक रिएक्शन ना, उन्नीस तीन सौ पे सपोर्ट ले लेगा बाजार, क्या लग रहा है, कहाँ सपोर्ट बड़ा देख रहे हैं?
Good afternoon Priyanka ji.
Good afternoon.
Market में आ, हम देख सकते हैं कि एक काफ़ी एक शानदार रैली के बाद एक शार्प डाउनवर्ड करेक्शन दिखने को मिला है। मुझे लगता है कि जो लास्ट चार पांच सेशन का जो डिक्लाइन है, कहीं ना कहीं एक इंडिकेट करता है कि मार्केट में ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास एक बड़ा टॉप फॉर्मेशन हुआ है और आगे वाले दिनों में और भी नीचे मार्केट फिसल सकती है। आ, मेरे हिसाब से आ, मुझे लग रहा है कि एक नाइनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का एक सपोर्ट है, उधर तक nineteen thousand to nineteen thousand one hundred के आसपास एक छोटा सा अपसाइड बाउंस दिखने को मिलेगा आगे वाले दिनों में, और दोबारा वो सपोर्ट नीचे आने का खतरा भी रह सकता है। ऑन that basis मैं मुझे लगता है कि मार्केट में शॉर्ट पोजीशन खड़े रहना चाहिए। ऑन एवरी राइज हमें देखा कि आप चालीस पचास पॉइंट का राइज आता है टुवर्ड्स the end, वो राइज एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी बन आ, सकता है। आज का भी एक राइज मुझे लगता है कि शॉर्ट बनने बनाने के लिए एक अच्छा खासा मौका है आगे वाले दिनों में, कल के सेशन या मंडे के सेशन में, और थोड़ी मार्केट फिसल सकती है नीचे।
बाजार पर ये व्यू नागराज का, लेकिन इस बीच नेरोलैक के नंबर्स आगे हैं और मुनाफा एक सौ बावन करोड़ से बढ़कर सात सौ चौंतीस करोड़, तो नंबर मुनाफे के फ्रंट पर अच्छे हैं। मार्जिन के फिगर भी आए और मार्जिन के आंकड़े भी अच्छे हैं नेरोलैक पेंट्स को, वो भी आपकी स्क्रीन पर हम लेकर आएंगे। लेकिन जैसे नतीजे आए वैसे ही शेयर को हमने ऊपर जाते हुए देखा है। मार्जिन बारह दशमलव चार से बढ़कर पंद्रह दशमलव चार, तो तीन परसेंट का मार्जिन एक्सपेंशन। और ये नोटिसेबल इसलिए भी है क्योंकि हमने पेंट सेक्टर के लिए पिछले तीन चार क्वार्टर में से तीन चार तीन क्वार्टर कम से कम हमने बहुत ही खराब देखे हैं। लास्ट तिमाही से रिकवरी आने की शुरुआत हुई थी और ये नंबर्स कहीं ना कहीं पुख्ता कर रहे हैं कि चीज़ें सुधर रही हैं। हमने क्रूड के भाव सत्तर डॉलर तक जाते हुए देखे थे, वहां से भी सपोर्ट मिल रहा होगा। तो निश्चित तौर पर अब ये नेरोलेक को लेकर एक राय लेंगे। क्षितिज, जरा नेरोलेक का जरा चार्ट चेक कीजिए, कैसा है नेरोलेक का, कैसे दिख रहे हैं और क्या बाइंग करने के मौके खोजने चाहिए उसमें?
देखिए, सबसे पहले तो very good afternoon to everyone. देखिए, यहाँ पे कंसाई नेरोलेक ने अभी रिजल्ट्स डिक्लेयर करे, उसके बाद स्टॉक ने एक स्पाइक बना बनाता दिखा बनता दिखाई दिया है। स्टॉक ने हाई बनाया है तीन सौ चौवन रुपए का। वहां से हम लोग देख रहे हैं कि गेन्स कहीं ना कहीं फिजल आउट होते दिखाई दे रहे हैं। स्टॉक ट्रेड कर रहा है लगभग तीन सौ सैंतीस, तीन सौ पैंतीस के जोन में। देखिए, यहाँ पे अगर ब्रॉडर स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर कुछ खराब नहीं है स्टॉक के, ब्रॉडर स्ट्रक्चर अभी भी पॉजिटिव है। ऊपरी स्तरों से जरूर फिसला है न्यूज के चलते, रिजल्ट्स के चलते, बट मुझे ऐसा लगता है कि जो नीचे डिप आया है प्राइसेस के अंदर बिल्कुल बाइंग अपॉर्चुनिटी निकल के आती है। जैसे कि मैंने बताया, ब्रॉडर स्ट्रक्चर पे अभी भी स्टॉक पॉजिटिव ही दिखाई दे रहा है। इनफैक्ट जब तक स्टॉक तीन सौ चौबीस, तीन सौ बाईस के जोन के ऊपर होल्ड ऑन कर रहा है, यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटीज को ही तलाश करके चलना चाहिए। तो दो तरीके से सलाह रहेगी, अगर किसी को फ्रेश पोजीशन बनानी है तो तीन सौ चौबीस के स्टॉप लॉस के साथ पोजिशनली स्टॉक के अंदर पोजीशन बनाई जा सकती है, और जो लोग ऑलरेडी स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं वो स्टॉक को होल्ड करके बिल्कुल चल सकते हैं। आने वाले दिनों में अपसाइड मोमेंटम पिक करने की पूरी पूरी गुंजाइश है, पूरी संभावना है।
ठीक है, मार्केट्स के अंदर अगर अच्छे नंबर्स भी आ जाएं तो कई बार मार्केट को आप रिएक्ट करते कुछ ऐसे देखेंगे जैसे कंसाई नेरोलैक के अंदर आप देख पा रहे हैं। सडन स्पाइक के बाद भी मूवमेंट नहीं है, तीन परसेंट का मार्जिन है, one of the finest quarterly numbers ये शो कर रहा है इस समय अपने क्रूड कॉस्टिंग की प्रेशर की वजह से, लेकिन उसके बावजूद भी शेयर के अंदर कुछ खास फ़ायदा नहीं, बाकायदा तीन रुपये नीचे आ गया, यानी कि प्रॉफिट बुक करवा गया। Same with the Karnataka bank, एक बार जरा आप दिखा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, कर्नाटका बैंक का भी मुनाफा आया है, स्टैंड अलोन नंबर्स हैं, बाय कंसोलिडेटेड नहीं है ये, ये स्टैंड अलोन नंबर्स के अकॉर्डिंग इसका मुनाफा बढ़ा है। इसके मार्जिन्स, इसके जो ग्रॉस एन पी एज है टिपिकली वो थोड़े कम हुए हैं, हालांकि बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं आया है। इस शेयर के बारे में पता कर रहे थे कुछ, इसके साथ तो ऐसा नहीं होने जा रहा, ये दो से ढाई परसेंट है। एक और इसके नेट एन पी एस के नंबर भी आ गए वन पॉइंट सेवन से वन पॉइंट फोर। एथिकली आपको लगेगा डॉट थ्री यानी कि थर्टी बिप्स से तो कम हुआ है। अगर आप वैसे देख रहे हैं कि एक सरकारी आप इस तरह का बैंक, छोटा बैंक है, रीजनल प्लेस का ज़्यादा है, उसके बैंक के जो एन पी एस हैं वो दो परसेंट से भी नीचे हैं। ये एक अच्छी चीज़ होती है किसी भी बैंक के लिए, इसलिए देखते हैं इसके बारे में पता करते हैं। क्षितिज एक बार आप ही जरा चेक करो कर्नाटका बैंक, मेरे को लग रहा है नंबर ठीक है, शेयर का चार्ट भी ठीक है, ये प्रॉफिट बुकिंग नहीं करवाएगा।
आ, बिल्कुल डिम्पी जी, देखिए कर्नाटका बैंक के अगर चार्ट स्ट्रक्चर की बात करें तो काफी अच्छे रिटर्न स्टॉक ने यहाँ पे देखने को मिले हैं। लगभग स्टॉक ने रैली लेनी स्टार्ट करी थी डेढ़ सौ रुपए के लगभग से और वहां से वन साइडेड स्टॉक ने दो सौ रुपए तक के मूव्स यहाँ पे दिखाए हैं। देखिए करंट लेवल पे बात करें तो बिल्कुल स्टॉक में अभी कुछ नेगेटिव नहीं है, लोअर लेवल से बिल्कुल बाइंग उभरी है। ऊपरी स्तरों की बात करें जो करंटली इमीडिएट रेजिस्टेंस स्टॉक आ रहा है वो आ रहा है लगभग दो सौ पंद्रह के आसपास। एक बार दो सौ पंद्रह के लेवल्स यहाँ पे ब्रेक करता है स्टॉक तो बिल्कुल यहाँ पे मोमेंटम अपसाइड कैरी रहना चाहिए। और ऊपरी स्तरों की बात करें तो दो सौ तीस तक के लेवल्स पोजिशनली स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। डाउनसाइड की बात करें तो काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे स्टॉक ने डेवलप किया दो सौ रुपए का। तो जब तक स्टॉक दो सौ रुपए को होल्ड कर रहे हैं मुझे नहीं लगता कि आने वाले सेशन में कोई भी गिरावट यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चलनी चाहिए। इनफैक्ट बिल्कुल फ्रेश पोजिशन अगर ऑलरेडी किसी ने ले रखी है तो होल्ड ऑन करके चल सकते हैं।
ठीक है, ध्यान रखिएगा ये दो सौ वाले लेवल की बहुत क्रिटिकल इंपॉर्टेंस है। दो सौ गया ना तो फिर दिक्कत खड़ी करेगा, इसलिए दो सौ का एक स्टॉप लॉस लगा के रखिए। आज के दिन भर की मजबूती इसने मार्केट के अगेंस्ट में खड़ी की है, नंबर्स आने के बाद भी नहीं टूटा, ये दूसरा पॉइंट नोटिसेबल है। और तीसरा, टिपिकली आज बैंकिंग और बैंकिंग काउंटर से ज़्यादा दबाव बना है और ये बैंक ही है, इसके नंबर्स उतने ख़राब नहीं है, इसलिए शेयर का रिएक्शन नेरोलैक के बिल्कुल उलट है। ये तीन साढ़े तीन परसेंट अब हो चुका है। खैर एनी how, हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अगर आप आज एडवांस डिक्लाइन एक बार स्क्रीन पर देख के आएंगे ना तो आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि बाज़ार के अंदर आज क्या हो रहा है। साथ ही आप निफ्टी के टोटल कंपोनेंट भी चेक करेंगे तो आपको पता लगेगा डिक्लाइंस जस्ट डबल हुए हैं ग्यारह बारह बजे के बाद। बारह बजे तक का मार्केट एक तरफा था, लेकिन बारह बजे के बाद धीरे धीरे करके डिक्लाइंस बढ़े तो प्रेशर बढ़ा है और यही प्रेशर बाजार को नए सपोर्ट पे ले आया उन्नीस हज़ार तीन सौ के। आई सी आई सी आई बैंक आज का रियल कल्प्रिट साबित हो रहा है। अभी संजीव भसीन जी कह रहे थे कि आई सी आई सी आई बैंक पे ध्यान रखना चाहिए। नागराज शेट्टी, एक बार आप आई सी आई सी आई बैंक देख के बताएंगे बॉटम बन चुका है या फिर और बनना बाकी है टेक्निकली?
जी हाँ, आई सी आई सी आई बैंक की कंसोलिडेशन के बाद एक हज़ार, एक हज़ार दस का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेके एक डाउनसाइड ब्रेकआउट दिया है। मुझे लगता है कि अभी बिगिनिंग शुरुआत है और थोड़ा वीकनेस रहेगा आगे वाले दिनों में। अराउंड नाइन फोर्टी के आसपास एक अच्छा खासा सपोर्ट बन रहा है, उधर से एक सोच सकते हैं कि बेस बनाने के लिए।
ठीक है, <clears throat> तो आई सी आई सी आई बैंक भसीन साहब बता के गए हैं कि यहाँ पर मौके बन रहे हैं, ना सिर्फ ट्रेडिंग बेट्स बल्कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे मौके शेयर में बन रहे हैं। लेकिन कुछ और स्टॉक पर जरा चर्चा करेंगे। अब टाइटन और यूपीएल, यूपीएल का नतीजा उसके बाद से लगातार ही कमजोर है। निफ्टी के टॉप लूजर्स में भी हैं ये, और चर्चा करना इसलिए जरूरी है क्योंकि यूपीएल के शेयर में देखने की अब तीन परसेंट के आसपास की गिरावट है, अब छह सौ रुपए के आसपास, उसके नीचे भी गया था, वहां ट्रेड कर रहा है। यूपीएल में क्षितिज क्या ट्रेड बन रहा है आपके हिसाब से? शॉर्ट्स के ट्रेड अभी भी लेने चाहिए या गिरावट हो गई, अब थोड़ा सा स्थिरता की इसमें माहौल बनेगा?
क्षितिज, अनम्यूट कीजिए, फिर आपकी आवाज हम तक पहुंच पाएगी।
या आ, तो अभिषेक जी, मैं बात कर रहा था यूपीएल के बारे में। देखिए चार्ट स्ट्रक्चर काफी ज्यादा नेगेटिव है स्टॉक के, तो सबसे पहले ये समझने की जरूरत है कि शॉर्ट पोजीशन ले ना ले, कम से कम हमें स्टॉक के अंदर अभी फिलहाल के लिए बाइंग तो बिल्कुल नहीं करनी है, because कई बार इन्वेस्टर या ट्रेडर का इस तरीके का मूड रहता है कि जब स्टॉक काफी ज्यादा फिसल जाता है, काफी ज्यादा गिर जाता है, तो कहीं ना कहीं बाइंग अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं। तो पहले तो सलाह रहेगी कि बिल्कुल बाइंग फिलहाल अटेम्प्ट ना करिए। चार्ट स्ट्रक्चर काफी नेगेटिव है। इनफैक्ट अगर बात करें लेवल वाइज तो स्टॉक ने एक फ्रेश ब्रेकडाउन देखने को मिल रहा है आज छह सौ रुपए, माफ कीजिएगा छह सौ रुपए के लेवल के नीचे। तो छह सौ रुपए के लेवल के नीचे स्टॉक फिसला है। This is not a good sign for the stock in for upcoming sessions. यहां से मुझे लगता है जो गिरावट है गहराती दिखाई देगी आने वाले सेशंस में। तो छोटे मोटे अगर कोई टेक्निकल बाउंस मिलते हैं तो वहां पे शॉर्ट प्ले ही या फिर शॉर्ट बैट लेने की ही सलाह रहेगी। निचले स्तरों की बात करें तो मुझे लगता है स्टॉक एक बार फिसल के पांच सौ अस्सी से पांच सौ पचहत्तर के जोन में एंटर करता दिखाई दे रहा है। तो फिलहाल के लिए सलाह रहेगी यूपीएल को बाय तो बिल्कुल अटेम्प्ट ना करें, शॉर्ट पोजीशंस ली जा सकती है लेकिन एक बाउंस का अटेम्प्ट करें। ऊपरी स्तरों पे छह सौ दस, छह सौ पंद्रह के लेवल पे मिलता है तो वहां पे रिस्क रिवॉर्ड कहीं ना कहीं फेवर करेगा शॉर्ट बेट्स लेने के लिए।
ठीक है, यहां से थोड़ा बाउंस करने दीजिए, छह सौ पंद्रह के आसपास जाए तो शॉर्ट के अच्छे मौके बनेंगे। क्षितिज, वैसे आपके आज ट्रेडिंग कॉल्स कौन से हैं, कहां पर आपकी नजर है?
आ, बिल्कुल अभिषेक जी, देखिए मेरी नजर बनी रहेगी बाइंग स्ट्रेटेजी के ऊपर। देखिए ओवरऑल स्टांस मार्केट का अभी भी बाइंग साइड पे ही यहाँ पे मेंटेन्ड है। हालांकि नी जर्क रिएक्शन के चलते कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग के चलते पिछले दो से तीन दिन में हम लोगों ने मार्केट में गिरावट जरूर देखी है, बट ऐसा मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यहाँ कहीं ना कहीं अब मार्केट एक रेंज में फंसता दिखाई देगा और स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन यहाँ पे मार्केट में देखने को मिलेगा। तो दोनों ही रिकमेंडेशन बाय साइड पे रहेंगी। पहला स्टॉक रहेगा फार्मा काउंटर में से, स्टॉक का नाम है टॉरेंट फार्मा। देखिए हम अगर बात करें फार्मा स्टॉक्स की तो बीते कई हफ्तों से इनफैक्ट यहाँ पे फार्मा स्पेस में अच्छी खासी तेजी बनती दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे बात करें अगर टॉरेंट फार्मा की तो आज स्टॉक के अंदर एक फ्रेश ब्रेकआउट्स देखने को मिले हैं दो हजार रुपए के ऊपर। तो यहाँ पे मुझे लगता है जो बाइंग मोमेंटम है बिल्कुल कैरी रहना चाहिए अपसाइड में। स्टॉक ट्रेड कर रहा है लगभग दो हजार पांच के आसपास। ट्रेडिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करने की जरूरत है उन्नीस सौ साठ रुपए के नीचे। थोड़ा सा पोजिशनल व्यू लेके चलेंगे। अपसाइड में मुझे लगता है स्टॉक दो हजार सत्तर दो हजार अस्सी इस जोन में एंटर करने का बिल्कुल पोटेंशियल रखता है। तो फार्मा काउंटर में से अगर किसी को बेट लेनी है तो Torrent Pharma could be a contender to go long from here on. जो दूसरा स्टॉक रहेगा बाइंग रिकमेंडेशन रहेगी वो रहेगी I R C T C के स्टॉक में। देखिए टेक्निकल सेटअप पे बात करें तो एक बड़ी लंबी अवधि बिताने के बाद निचले स्तरों पे स्टॉक में एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला। आज के सेशन में स्टॉक में इनफैक्ट फ्रेश ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। स्टॉक ट्रेड कर रहा है लगभग छह सौ पचपन छह सौ अट्ठावन के जोन में। तो यहाँ पे लॉन्ग बेट लेने की सलाह रहेगी I R C T C के काउंटर में। ट्रेडिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करने की जरूरत है छह सौ अड़तीस रुपए के नीचे। अपसाइड में मुझे लगता है सिक्स एटी से सिक्स एटी फाइव तक के लेवल स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो बाइंग रिकमेंडेशन दूसरी रहेगी I R C T C में।
तो ये तो क्षितिज की कॉल्स हुई। नागराज, आपकी भी क्विकली कॉल्स बताएं और इस बीच हमारे साथ रुद्रमूर्ति भी है ऑप्शन का चैंपियन देने के लिए। रुद्रमूर्ति, आपके पास बस दो मिनट में आ रहे हैं। नागराज प्लीज अपनी आज की रिकमेंडेशंस बताएं।
जी हाँ, मार्केट के वीकनेस से चलते हुए मैं दो सेल साइड में मेरा रिकमेंडेशन देना चाहूँगा। First one is Bajaj Finance. आप चार्टिकल देखोगे बजाज फाइनेंस से कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड में था। लास्ट पाँच छः सेशन में लोअर लोस लोअर हाइस के जैसे इंडिविजुअल कैंडल पैटर्न बनाते नीचे आ रहा है। अभी फिलहाल तो around seven thousand one hundred के आसपास सपोर्ट के आसपास है और मुझे लगता है कि ओवरऑल चार्ट पैटर्न अभी भी नेगेटिव है और लार्जर टाइम फ्रेम में एक रिवर्सल पैटर्न होने की, डाउन साइड रिवर्सल पैटर्न होने की गुंजाइश है। मुझे लगता है इसे शॉर्ट करना चाहिए। बजाज फाइनेंस अगस्त फ्यूचर सेवन फाइव थ्री के आसपास ट्रेड हो रहा है और उसका निचला का लोअर डाउन साइड टारगेट रहेगा अराउंड सिक्सटी एट हंड्रेड का और सेवेंटी थ्री का एक स्टॉप लॉस रख सकते हैं सेवेंटी थ्री हंड्रेड का। और दूसरा मेरा है टाइटन। चार्टिकली देखोगे टाइटन एक रेंज बाउंड एक्शन के बाद आज डाउन साइड ब्रेकआउट दिया around two two twenty nine twenty five के आसपास। अभी Titan August future around two thousand nine hundred ten के आसपास ट्रेड हो रहे हैं। इससे भी टाइटन को शॉर्ट कर सकते हैं इधर से और उसका निचला टारगेट रहेगा अराउंड ट्वेंटी सेवन फिफ्टी और टारगेट रहेगा थ्री थ्री थाउजेंड का।
बजाज फाइनेंस को आप यहाँ से शॉर्ट करेंगे, फ्यूचर्स आप कह रहे हैं कि यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये तो रही नागराज की कॉल्स। एक बार क्विकली रुद्रमूर्ति के पास जाते हैं, आज का ऑप्शन ट्रेड समझते हैं। रुद्रा, आज क्या होगा? आज सेल साइड ही आपका आज भी trade, option trade put side है? रुद्रा है हमारे साथ फोन लाइन पे?
मार्केट का हेलो,
या Rudra, can you hear us?
yeah yeah I can hear you Priyanka ji.
हाँ,
कल मैं क्लियरली बोला था मार्केट का गिरावट will continue and I had given a call to buy put option of Axis Bank and you are seeing the move on the downside in Axis Bank. Even A U Bank has also come down from those levels. But मेरे को अभी क्लियर से मार्केट में सपोर्ट मिलता है और दो तीन दिन के लिए इधर से बाउंस एक्सपेक्ट कर सकता है वेरी शॉर्ट टर्म के लिए। Definitely risk reward is not on the sell side at current level. I am a buyer and I am looking at buying Hindalco. Hindalco को खरीद सकता है, चार सौ पचास स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शन बाई करना सजेस्ट करता हूं। अभी पंद्रह रुपीस पर है, टारगेट इसको रख सकता है पच्चीस रुपये और स्टॉप लॉस बारह रुपीस है। इसका टोटल प्रीमियम होता है इक्कीस हज़ार और मैक्सिमम प्रॉफिट टारगेट के लिए चौदह हज़ार होता है एक लॉट पर और मैक्सिमम लॉस सिर्फ चार हज़ार दो सौ है और risk reward again closer to one is to four. And मेरे को हिंडाल्को में तेजी लगता है और one can definitely buy call option of four fifty strike price and overall market will bounce. आज का लो क्या है, it will be held for at least next two three day and I am expecting a very sharp bounce in the market.
ठीक है, तो यहाँ से बाउंस आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वैसे भी हम lower end of the range जो बात भी की जा रही है कि शायद उन्नीस तीन सौ उन्नीस तीन सौ से सपोर्ट लेके बाजार बाउंस कर सकता है, उन्नीस तीन सौ पे हम पहुंच भी गए। मेटल्स स्ट्रॉन्ग भी दिख रहे हैं, उसमें से हिंडाल्को आपको पसंद आ रहा है, फोर फिफ्टी की स्ट्राइक पर आपको यहाँ पर बाय करने की, कॉल खरीदने की सलाह है यहाँ पर रुद्रमूर्ति की। ठीक है, शुक्रिया रुद्रा ये ट्रेड बताने के लिए। एक बार फिर से वो ट्रेड सामने ले आते हैं ताकि व्यूवर्स को कंफ्यूजन ना हो, लेकिन ये भी ध्यान रखें क्योंकि रिस्क मैनेज करके ही ट्रेड करें, यानी स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड करना चाहिए। लक्ष्य टारगेट आप पच्चीस के रुपए पंद्रह पे चल रही है, पच्चीस रुपए तक का टारगेट अचीव कर सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस जरूर लगाएं। तो खरीदारी की तेजी का ट्रेड इस वक्त आपको रुद्रा दे रहे हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। एक बार इनफैक्ट हिंडाल्को से ही जब बात की है तो मेटल्स पर एक व्यू हम कुंज से भी ले लेते हैं। कुंज, गुड आफ्टरनून। क्योंकि मेटल्स की ये रैली जो, ओके, कुंज एक बार डिस्कनेक्ट हुए हैं, उनसे फिर से संपर्क करने की कोशिश करते हैं। लेकिन इस बीच जहां ट्रेड्स बात की जा रही है, क्या अगर पहला बाउंस कहां पॉसिबल होगा? अगर ये जो तीन दिन की जो गिरावट थी, सपोर्ट अब हम उन्नीस तीन सौ से यहाँ लेते हैं, तो कौन कौन से सेक्टर्स हैं जो पार्टिसिपेट करेंगे? स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ सेक्टर्स में फार्मा तो है ही, क्या मेटल से अच्छी मूव्स आ सकती हैं? बैंक से एक अच्छी रेजिलियंस दिखा रहे हैं। इनफैक्ट आप मिड के mid tier P S U banks में कई सारे स्टॉक्स को देखें जिनमें मूव अच्छी है। और अगर heavy weights like H D private banks में H D F C bank support देता है, तो क्या बैंक्स को इस वक्त खरीदना सही राय होगी? नागराज आप बताएं, पहले बाउंस में कौन से स्पेसेस परफॉर्म कर सकते हैं? बैंक्स पे H D F C bank पे व्यू क्या बन रहा है फिलहाल?
प्रियंका जी, मैं एच डी एफ सी के ऊपर कमेंट देना नहीं चाहूंगा क्योंकि ड्यू टू कंप्लायंस। आप अगर बाउंस की बात करोगे, मुझे मैं इतना स्ट्रांग बिलीवर नहीं हूं क्योंकि आ, आ, बड़ा तेजी का रिवर्सल या बॉटम रिवर्सल अभी हो चुका है मार्केट में। बेयर मार्केट में छोटे मोटे बाउंस आते ही रहते हैं। एक इधर से निफ्टी में अराउंड साठ सत्तर पॉइंट का जो अपसाइड रिकवरी आता है, तो मुझे नहीं लगता कि एक बाइंग करना चाहिए इधर से, एक सेल ऑन राइज के लिए अपॉर्चुनिटी है। और आगे वाले दिनों में बैंकिंग, फाइनेंशियल, रियल्टी में तो सेलिंग प्रेशर तो रह सकती है।
ठीक है, आपको ठीक है यहाँ से बाउंस दिखता है, रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल अब शॉर्ट साइड के लिए नहीं है, लेकिन बैंक्स पर भी कन्विक्शन नहीं बन रही है नागराज की। ठीक है, क्षितिज से समझ लेते हैं। क्षितिज, यहाँ से बाउंस में कौन से सेक्टर्स पे बेटर रहेगा दाम लगाना जहां रिस्क रिवॉर्ड ज्यादा फेवरेबल हो?
माफ कीजिए। देखिए प्रियंका, यहाँ पे अगर सेक्टर स्पेसिफिक बात करें तो मुझे लगता है अगर यहाँ पे मार्केट में छोटा मोटा बाउंस एक आता है तो उन्हीं स्टॉक्स के ऊपर या उसी सेक्टर के ऊपर बैट करना चाहिए जो ऑलरेडी यहाँ पे मार्केट में स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं। बात करूंगा मैं यहाँ पे सीमेंट सेक्टर की, बात करूंगा यहाँ पे मैं मेटल काउंटर की। देखिए मेटल काउंटर की स्पेसिफिकली बात करें तो पिछले तीन से चार दिन में हम लोगों ने अच्छी खासी तेजी बनती देखी मेटल काउंटर के अंदर, बट कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर ओवरऑल थोड़ा जो मूड खराब हुआ है उसके चलते कहीं ना कहीं मेटल काउंटर में भी एक ऊपरी स्तरों से थोड़ा सा प्रेशर आता दिखाई दिया है। तो अगर किसी को गिरती मार्केट में यहाँ पे बेट करनी है तो बिल्कुल मेटल काउंटर मुझे लगता है नेक्स्ट बाउंस में एक बार फिर से उभरना चाहिए निचले स्तरों से। स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो Tata Steel, Steel Authority of India, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो कहीं ना कहीं अभी भी चार्ट्स पे पॉइंट आउट कर रहे हैं कि आने वाले सेशन में तेजी बिल्कुल कंटिन्यू होती दिखाई देगी। अगर दूसरे सेक्टर की बात करें सीमेंट काउंटर की स्पेसिफिकली, तो अंबुजा सीमेंट एक ऐसा काउंटर है जो चार्ट्स पे एक ब्रेकआउट देता दिखाई दे रहा है। तो अगर किसी को सीमेंट सेक्टर के ऊपर बैट आउट करना है तो मुझे लगता है Ambuja Cement could be a good stock to buy from here on if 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 some bounce comes into the market in coming sessions.
Okay, खैर इस बीच अदानी एंटरप्राइज के नंबर आ चुके हैं। बड़ा नंबर था जिसके लिए आज हम अवेट कर रहे थे। देखिए पच्चीस सौ के लक्षण ना ये पहले दिखा चुका था। हम तो आपको तीन दिन से इस शेयर के बारे में बता रहे हैं कि शेयर को भी आप ना निगलेक्ट ना मत करो। आप देखो आज मार्केट के अंदर भले ही आपको किस तरह का बाजार क्यों ना दिखाओ, अदानी एंटरप्राइज ने अपने आप को रोके रखा। अब नंबर आ रहे हैं तो तेज रिएक्शन दे रहा है, डेढ़ परसेंट ऊपर है, बाकायदा सैंतीस रुपये की बढ़त के साथ पच्चीस ग्यारह का लेवल है। अब नंबर पढ़ते हैं। आय अगर आप देखेंगे तो आय के अंदर इजाफा हुआ है। आपकी स्क्रीन रेवेन्यू माफ़ कीजिए थोड़ी थर्टी एट परसेंट कम हुआ है इनका। इनकी प्रॉफिटेबिलिटी के नंबर मेरे पास अभी और अभी है नहीं, जैसे ही मेरे पास आएंगे तो मैं आपके सामने वो भी रख दूंगा। और अभी तक के नंबर मेरे पास आ चुके हैं। ये सत्रह सौ बयालीस करोड़ से पच्चीस सौ चौबीस करोड़ है कामकाजी मुनाफा जिसको हम कहते हैं। इसके अलावा इसके मार्जिन्स भी मेरे पास आ गए हैं, चार परसेंट से लेकर दस परसेंट के मार्जिन है। तो मार्जिन्स तो बहुत ज़बरदस्त आए हैं। सिर्फ रेवेन्यू फ्रंट पे मेरे को लग रहा है थोड़ी कमी है, अदरवाइज प्रॉफिटेबिलिटी फ्रंट पे अच्छे नंबर्स, करीब करीब चौवालीस परसेंट का राइज दिखेगा आपको। अबीटा के फ्रंट पर आपके अच्छे नंबर्स हैं, मार्जिन्स के फ्रंट पर अच्छे नंबर्स हैं। कैटेगरी बनाना चाहे तो आप इसको लिख सकते हैं, EBITDA good, profit good, margins good. Revenue front पे थोड़ा बहुत कमजोरी है, वो स्लाइड होता हुआ दिख रहा है आपको। अदरवाइज नंबर को नेट नेट में अगर आप कैलकुलेट कर रहे हैं तो नंबर्स में कुछ खास प्रॉब्लम दिख नहीं रही है। शेयर में पच्चीस सौ के ऊपर के भाव बने हुए हैं। क्षितिज से समझना जरूरी है। बड़े नंबर्स हैं, मार्जिन दस परसेंट हो गए और ये मार्जिन कम नहीं है, दस परसेंट एक ही क्वार्टर के अंदर आपको दिख रहे हैं। क्षितिज, नंबर्स देख के ऐसा लग नहीं रहा कि कहीं कुछ प्रॉब्लम है। एक बार आप देख के बताइए पच्चीस सौ को होल्ड करेगा या फिर ये नंबर के साथ इसको सरेंडर नहीं करे।
डिब्बी जी, यहाँ पे अगर अदानी एंटरप्राइज के स्टॉक की बात की जाए तो देखिए यहाँ पे जो अहम लेवल है स्टॉक का देखने का वो है उसकी दो सौ दिन की मूविंग एवरेज डेली चार्ट्स पे जो लाई करती है वो लग करती है लगभग चौबीस सौ पचास के आसपास। तो देखिए यहाँ पे अगर जब तक स्टॉक चौबीस सौ पचास को होल्ड ऑन कर रहा है, इनफैक्ट यहाँ पे किसी भी दिन मोमेंटम आने की बिल्कुल बिल्कुल आ, कोशिश करेगा स्टॉक अपसाइड मोमेंटम लाने की। अब स्टॉक को एक वेट था ट्रिगर का, ट्रिगर के चलते यहाँ से मोमेंटम कैच होता दिखाई दे सकता है। तो दो तरीके से सलाह रहेगी, अगर किसी के पास ऑलरेडी स्टॉक होल्ड पोजीशन में पड़ा हुआ है, बाइंग पोजीशन में पड़ा हुआ है, तो चौबीस सौ चालीस चौबीस सौ पचास ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर उसके नीचे फिसलता है तो वहां पे सलाह रहेगी स्टॉक में से एक बार एग्जिट ले लीजिएगा। लेकिन जब तक ये स्टॉक चौबीस सौ पचास के लेवल्स को होल्ड कर रहा है, किसी भी दिन आने वाले सेशन में स्टॉक में मोमेंटम कैरी होता दिखाई देगा। अपसाइड में I can expect छब्बीस सौ से छब्बीस सौ तीस तक के लेवल स्टॉक के अंदर। तो अदानी एंटरप्राइज के ऊपर व्यू बिल्कुल पॉजिटिव है। लेवल्स जो आपको सुझाए स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस जरूर फॉलो करिएगा।
कि इंडेक्सेस में वेटेज नहीं है ज़्यादा, वेटेज के हिसाब से अगर आप देख रहे हैं, लेकिन ये निफ्टी का टॉप कंट्रीब्यूटर बना है अभी नंबर्स आने के बाद और चलने के बाद। आज ये निफ्टी का दो पॉइंट दे रहा है, पॉजिटिव दो पॉइंट दे रहा है, हालांकि उसकी खास वैल्यू नहीं है क्योंकि आई सी आई सी आई बैंक छत्तीस पॉइंट निफ्टी से ले रहा है। आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि इसकी वेटेज कितनी इंडाइसिस में कमज़ोर है या कम है। लेकिन फिर भी ये एक तरह का क्वेश्चन है जो उन्नीस हज़ार तीन सौ को बचाने में हेल्प करेगा। देखिए वेटेज के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन भाव के साथ साथ भावनाएं भी बाजार के अंदर बहुत काम करती हैं। तो भावनाएं ये कहती हैं कि अगर एक दो नंबर और ठीक आए इसी तरह से, हालांकि नंबर बचे नहीं, लेकिन इसी तरह के नंबर्स रहे होते पहले कुछ, तो शायद बाजार को रोक दिया गया होता। फिर भी आज के लिए उन्नीस हज़ार तीन सौ क्लोजिंग बेसिस के ऊपर मिल जाता है तो कम से कम एक राउंड की सेलिंग हम कंप्लीट मान सकते हैं। आ, मिस्टर शेट्टी, एक बार आ, आप देख के बताएंगे आ, अडानी के कुछ और शेयर्स जहां पर आपको थोड़ा ठीक पोजीशंस बनती हुई दिख रही हो अडानी एंटरप्राइज के अलावा।
जी हाँ, मुझे आ, कुछ खास उसमें एडवाइस देने की या कॉल रिकमेंडेशन करने की कुछ इंडिकेशन या कुछ आ, संकेत तो नहीं मिल रहे हैं। कंटिन्यूसली रेंज बाउंड एक्शन है अदानी ग्रुप ऑफ स्टॉक्स, मेरे ख्याल से अवॉइड करना चाहिए, वेट एंड वॉच करना चाहिए। अगर टेक्निकली माना जाता है कि जो भी रेंज बाउंड एक्शन वाला स्टॉक रहता है वो आइदर अपसाइड या डाउन साइड ब्रेकआउट देने के बाद जो मोमेंटम बिल्ड हो जाता है ऑन आइदर साइड, सो तब तक वेट करना चाहिए।
ठीक है, थोड़ी देर में आपके लिए हम लेकर आएंगे खबर गर्म है, डीलिंग रूम में क्या कुछ चल रहा है ये जानेंगे, लेकिन उसके पहले नीलकमल के नतीजे आगे हैं। एबिडा अड़सठ करोड़ से बढ़कर चौहत्तर करोड़, यानी कि कामकाजी मुनाफा, अब थोड़ी सी रिलीफ वहाँ पर ज़रूर है, लेकिन आय के आंकड़े और मुनाफे के आंकड़े भी लेकर आएंगे। मार्जिन में हम देख रहे हैं कि थोड़ी सी बढ़ोतरी ज़रूर है, नौ दशमलव दो से बढ़कर नौ दशमलव पाँच परसेंट के आसपास की, तो मार्जिन बड़ी है। एबिडा में हम देख रहे हैं कि बढ़त है और आय सात सौ चालीस करोड़ से बढ़कर सात सौ तिरासी करोड़ रुपए, तो ठीक ठाक आंकड़े कहेंगे। हालांकि बहुत कुछ सरप्राइजिंग नहीं है, थोड़े थोड़े इंप्रूवमेंट ज़रूर है, लेकिन कह रहे हैं ना कि माहौल जब ख़राब हो तो अच्छी चीज़ें भी शायद उतनी अच्छी लगती नहीं है। नीलकमल छब्बीस सौ सोलह रुपये के आसपास के भाव हैं। क्षितिज, आप ही व्यू दीजिए, नीलकमल क्या करना है अभी?
आ, बिल्कुल अभिषेक जी, देखिए नीलकमल के स्टॉक की अगर बात की जाए तो स्टॉक ने एक अच्छा खासा रनअप देखा है बीते कई हफ्तों में, इनफैक्ट बीते कई महीनों में। स्टॉक ने रनअप लेना स्टार्ट किया था लगभग दो हज़ार इक्कीस सौ के जोन से, वहां पे वन साइडेड रैली देखने को मिली है स्टॉक में लगभग सत्ताईस सौ सत्ताईस सौ पचास तक। अब यहाँ पे एक बार स्टॉक ने कहीं ना कहीं अपने गेन्स को फिजल आउट करता दिखाई दे रहा है, ऊपरी स्तरों से स्टॉक फिसला है पिछले दो से तीन ट्रेडिंग सेशंस में। तो फिलहाल के लिए सलाह रहेगी कि जिसके पास ऑलरेडी निचले स्तरों से पोजीशन है उसके अंदर एक बार थोड़ा प्रॉफिट लॉक कर, कर लीजिए।
Because निचले स्तरों की अगर बात करें तो पच्चीस सौ पचास का एक इमीडिएट सपोर्ट आता दिखाई दे रहा है स्टॉक के अंदर, जो कि मेर, मेरी मेरा मानना ये है कि स्टॉक वो सपोर्ट बिल्कुल तोड़ता दिखाई देगा जिस तरीके के यहाँ पे इंडिकेशंस मिल रहे हैं स्टॉक में। तो पच्चीस सौ पचास के नीचे स्टॉक एक बार फिसलता है तो फिसल के स्टॉक एक बार चौबीस सौ तक की तरफ भी मूव कर सकता है। तो फिलहाल के लिए फ्रेश पोजीशन तो स्टॉक के अंदर लेने की सलाह नहीं रहेगी। अगर किसी के पास ऑलरेडी पोजीशन होल्ड है तो एक बार प्रॉफिट बुक करके लॉक करके एक बार एग्जिट ले सकते हैं।
प्रॉफिट टेकिंग कर सकते हैं आप नीलकमल के शेयर में, पच्चीस सौ पचास का सपोर्ट है शेयर के लिए। लेकिन अब खबर गर्म है, शरद हमारे साथ हैं। शरद, आज उन्नीस हज़ार तीन सौ का भी स्तर टूटा। आप ये भी बताइएगा कि डीलिंग रूम में जब आपने बातचीत की वहां से माहौल क्या मिल रहा है, क्या सेंस मिल रहा है और किस खबर को लेकर आप चर्चाएं हैं?
जी बिल्कुल, डीलिंग रूम में ऑफ कोर्स जो है यहाँ पे कुछ कुछ जो है शॉर्टिंग्स की भी बातचीत चल रही है और ओवरऑल थोड़ी सी सेलिंग जो है वो देखने मिल रही है। लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ सेगमेंट्स है, कुछ कुछ काउंटर्स है जहाँ पे बाइंग देखने मिल रही है और वो है हमारी जो बातचीत हुई है वो है डिक्सन टेक। यहाँ पे एच एन आई सेगमेंट और कुछ डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस में भी जो है बाइंग देखने मिल रही है। और अगर वॉल्यूम्स की बात करें तो वो भी ऑलमोस्ट फाइव टाइम्स उनके ट्वेंटी डे एवरेज पे आ रही है। तो ऑफकोर्स आज न्यूज़ भी एक इंपॉर्टेंट फ्लो आया है जहाँ पे जो इम्पोर्टेड लैपटॉप्स होते हैं या टैबलेट्स या कंप्यूटर्स, उन पे जो है कर्व्स लगा दिया गया इम्पोर्ट पे, यानी कि भारत में जो है स्वदेशी असेंबली जो है होने पे ज़्यादा फोकस रहेगा या उसके प्रोडक्शन पे, तो उसके कारण जो है कंपनी बेनिफिशियरी भी है। और कंपनी जो है हालांकि अब जो इस साल से रेवेन्यू भी रिकॉग्नाइज करने लगेगी और एसर के साथ लगभग पाँच लाख सालाना जो आउटपुट पे लैपटॉप जो है मैन्युफैक्चर करने वाली है और ये पी एल आई स्कीम से होगा। इंटरेस्टिंगली जो हार्डवेयर पी एल आई स्कीम है उसकी जो एप्लीकेशन है उसको भी एक्सटेंड कर दी गई उस डेट को, अब वो ओवरऑल जो है अगस्त थर्टीएथ को कर दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट मूव जो है दोनों तरफ से जो है देखने मिला है। इसके अलावा याद रखिए कि जो हमारी बातचीत हो रही है इंडस्ट्री प्लेयर्स और यहाँ से पता चल रहा है कि कंपनी को अगले एक से लेकर दो महीने में एक नया कॉन्ट्रैक्ट भी मिल सकता है। अब ये जो है स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग के लिए हो सकता है, तो इस पर जो है ज़रूर फोकस रखिएगा। लेकिन जो डी की डी आई इन्वेस्टर्स है, जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स, जो बड़े दिग्गज इन्वेस्टर्स ऑलरेडी इन्वॉल्व है कंपनी में, उनका नाम है L I C, Kotak mutual fund, Nippon India mutual fund. अगर स्टॉक को देखें तो मार्च से जो है अभी तक स्टॉक ऑलमोस्ट साठ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न्स भी दे चुका है। और यही नहीं है, डिक्सन टेक के अलावा एक और small cap company Optimus Electronics Infra करके जो उनकी आर्म है ऑप्टिमस इलेक्ट्रॉनिक्स, उनको भी जो है बड़ा लैपटॉप्स का ऑर्डर आया है। तो इन दोनों स्टॉक्स पे जो है ज़रूर आप फोकस रखिएगा।
डिक्सन टेक, ये खबर गर्म है और निश्चित तौर पर गर्म होनी भी चाहिए क्योंकि आप इसमें मौके बहुत मिले हैं। हमने तीन हज़ार रुपए के नीचे के भाव देखे और अब फिर से ये शेयर बढ़िया रिबाउंड देकर बावन हफ्ते की ऊंचाई के आसपास पहुंचने की कोशिश कर रहा है। डिक्सन टेक का शेयर है चौवालीस हज़ार बत्तीस रुपए पर, चौवालीस सौ बत्तीस। और वजह यह है इसमें कि लैपटॉप, टैबलेट और कंप्यूटर के इंपोर्ट पर सरकार ने रोक लगा दी है। डीजीएफटी ने यानी कि director general of foreign trade ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और बिना लाइसेंस के अब ये इंपोर्ट कंपनियां नहीं कर पाएंगी। तो फायदा किसको होगा? जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर्स हैं, जैसे कि डिक्सन टेक, अंबर एंटरप्राइजेज, ये कंपनियां कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का काम करती हैं। और डिक्सन टेक चूंकि ये लैपटॉप के मैन्युफैक्चरिंग में है तो निश्चित तौर पर अगर कोई डोमेस्टिकली अगर मैन्युफैक्चर करवाता है तो ये ऑर्डर आएंगे डिक्सन टेक के पास। एक जरा टेक्निकल व्यू भी ले लेते हैं क्योंकि ये शेयर सात परसेंट चल चुका है। नागराज, डिक्सन टेक में आज बढ़िया उछाल, मतलब चमकता हुआ ये सितारा कह सकते हैं वायदा स्पेस में भी। आप बताइए जरा कि क्या करना है इसमें अब?
जरूर चमकता हुआ तारा ही लग रहा है, क्योंकि लास्ट एक डेढ़ महीने के डिक्लाइन में एक अच्छा खासा बाउंस दिया है और हम देख सकते हैं कि चार्टिकली वीकली टाइम फ्रेम में एक बुलिश पैटर्न बना हुआ है, फ्लैग बुलिश फ्लैग पैटर्न का अपसाइड ब्रेकआउट देता हुआ दिख रहा है स्टॉक। चार्टिकली अच्छा खासा इंडिकेशन दिख रहा है। मुझे लगता है कि और भी आगे वाले दिनों में अच्छा खासा बढ़त देखने को मिलेगा, अपसाइड देखने को मिलेगा स्टॉक्स में, और उसका नेक्स्ट हर्डल रहेगा अराउंड फोर्टी सेवन फिफ्टी के आसपास।
लेकिन अडानी पावर, अडानी पावर का के नतीजे आ गए, मुनाफा चार सात चार हजार सात सौ अस्सी करोड़ से बढ़कर आठ हजार सात सौ उनसठ करोड़, ऑलमोस्ट डबल आप कह सकते हैं मुनाफे का आंकड़ा। तो बढ़िया हेल्दी स्ट्रांग है ये आंकड़ा मुनाफे का। आय भी बढ़ी है, पंद्रह हजार पाँच सौ करोड़ से बढ़कर अठारह हजार एक सौ नौ करोड़ का फिगर आया है। आय के फ्रंट पर भी करीब ढाई हजार करोड़ रुपए के आसपास की बढ़त है। साल दर साल के ये आंकड़े हैं, पिछले साल के अगर क्यों से तुलना करेंगे उसके मुकाबले ये नंबर कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं। अडानी पावर हमने देखा है कि धीरे धीरे ये शेयर चल रहा है, हमारे एक्सपर्ट्स के रडार पर भी आ रहा है। दो सौ बहत्तर तिहत्तर रुपए के आसपास के भाव हैं और दो परसेंट के आसपास की तेजी भी शेयर में हो रही है। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक है पैंतालीस परसेंट से बढ़कर करीब करीब अट्ठावन परसेंट के आसपास के मार्जिन रिपोर्ट की अडानी पावर ने और ढाई परसेंट ऊपर ये शेयर ट्रेड कर रहा है। आप क्षितिज, अडानी पावर पर जरा एक राय दीजिए क्योंकि ये शेयर हमने चलते हुए देखा है, आज आंकड़े अच्छे आए हैं, माहौल खराब है, करना क्या है?
आ, बिल्कुल अभिषेक जी, देखिए अदानी पावर के रिजल्ट आए हैं, बिल्कुल स्टॉक ने एक मोमेंटम कैच करने की कोई कोशिश करी है। आ, अगर स्टॉक के चार्ट स्ट्रक्चर की बात करें तो चार्ट स्ट्रक्चर काफी ज्यादा पॉजिटिव निकल के आ रहे हैं स्टॉक के। इनफैक्ट स्टॉक जब तक दो सौ साठ रुपए को होल्ड कर रहा है शॉर्ट शॉर्ट टर्म चार्ट्स पे, बिल्कुल यहाँ पे अपसाइड मोमेंटम कैरी कर सकता है आने वाले सेशंस में। फिलहाल स्टॉक ट्रेड कर रहा है दो सौ छिहत्तर के आसपास, तो अगर किसी को यहाँ लॉन्ग बेट लेनी है तो बिल्कुल ली जा सकती है। जैसे कि मैंने मैंने बताया चार्ट्स पॉजिटिव है स्टॉक के। अपसाइड में मैं एक्सपेक्ट करूंगा स्टॉक के अंदर दो सौ सतासी टू एटी सेवन से टू नाइंटी तक के टारगेट पोटेंशियल स्टॉक में शॉर्ट टर्म चार्ट्स पे निकल के आता है। तो अदानी पावर को बिल्कुल यहाँ पे लॉन्ग करके चल सकते हैं। निचले स्तरों पे दो सौ साठ का एक स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन रखें।
के भी नंबर आए हैं और इनफैक्ट अडानी एंटरप्राइज के नंबर्स में भी आप देखें तो वहां पर भी आपको तेज मूव भी दिखी है। इनफैक्ट पिछले पांच मिनट में जो सबसे ज्यादा तेजी बढ़ी है वो अडानी स्टॉक्स में ही बढ़ी है। अडानी पोर्ट्स, अडानी एंटरप्राइज और इनफैक्ट मार्केट में भी शार्प रिकवरी है। उन्नीस चार सौ के पास अब निफ्टी पर आप दिख रहे हैं और बैंक निफ्टी भी चवालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर इस वक्त ट्रेड कर रहा है। चलिए एक बार दोनों एक्सपर्ट से हमारे बी टी एस टी ट्रेड्स भी लेंगे, लेकिन क्विकली एक बार प्रकाश के पास जाते हैं। एम आर पी एल और एच पी सी एल के मर्जर में देरी हो सकती है, इस पर एक अपडेट उनके पास है, आइए उनसे समझते हैं। प्रकाश बताएं।
देखिए, एम आर पी एल का मर्जर एच पी सी एल के साथ जल्दी नहीं होने जा रहा है। इनफैक्ट दो हज़ार छब्बीस से पहले इसकी संभावना बेहद कम नज़र आ रही है। सूत्रों के हवाले से जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से ओ एन जी सी को अब ऐसा लगता है कि इस वक्त एम आर पी एल का मर्जर एच पी सी एल के साथ करना ठीक नहीं होगा और इसके कई कारण हैं। जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि एम आर पी एल ने जब दो हज़ार इक्कीस अप्रैल में ओ एम पी एल का मर्जर कंप्लीट किया तो उसको कुछ घाटे का सामना करना पड़ा, क्योंकि ओ एम पी एल के ऊपर ओ एम पी एल का जो कुछ लेगेसी ड्यूज़ था उसका भार एम आर पी एल को उठाना पड़ा। इसकी वजह से इस वक्त जो है एम आर पी एल और एच पी सी एल का मर्जर करना ठीक नहीं लग रहा है ओ एन जी सी को। जो दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो इनकम टैक्स एक्ट से संबंधित है। इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से अगर मर्जर की वजह से किसी कंपनी को घाटे का सामना करना पड़ता है तो उसका बेनिफिट इनकम टैक्स एक्ट में उठाया जा सकता है और ये बेनिफिट जो है मर्जर के बाद से पाँच साल तक उठाया जा सकता है। साथ ही साथ एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है वो ये है कि पहला मर्जर जो कंप्लीट हुआ है, अगर आपको इनकम टैक्स एक्ट का बेनिफिट उठाना है तो दूसरा मर्जर पाँच साल से पहले नहीं होना चाहिए। अगर आप पाँच साल से पहले दूसरे मर्जर के लिए जाते हैं तो आपको इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से जो घाटा हुआ है पहले मर्जर में उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। लेकिन ओ एन जी सी का मानना है कि सिनर्जी को ध्यान में रखते हुए उसे इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से फ़ायदा उठाना चाहिए और इस बात पर ध्यान रखना चाहिए। लिहाजा कोई भी डिसीज़न वो तमाम फैक्टर्स को लेकर आने वाले दिनों में कंपनी उठाएगी और इस बात के फेवर में नहीं है कि तुरंत एम आर पी एल का मर्जर जो है वो किया जाए। जहां तक पेट्रोलियम मंत्रालय का सवाल है, हमने ये खबर पहले भी दिखाई थी कि पेट्रोलियम मंत्रालय भी इस बात के पक्ष में नहीं है कि एम आर पी एल का मर्जर एच पी सी एल के साथ तुरंत किया जाए, बल्कि मंत्रालय ये चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा ड्यू डिलीजेंस किया जाए इस मसले पर आगे बढ़ने से पहले।
चलिए थोड़ा ड्यू ड्यू डिलिजेंस के चलते थोड़ी और देरी होगी इसमें, ठीक है। शुक्रिया प्रकाश इस पूरी खबर को समझाने के लिए। इस बीच आज ब्रॉडर मार्केट के भी बहुत सारे नंबर से जोमैटो के आप नंबर्स देख रहे हैं। जो फर्स्ट हाफ जो फर्स्ट फेस ऑफ it दिख रहा है वो तो इसमें आय में तो बढ़ोतरी दिख रही है, लेकिन बड़ी बात जो है बाजार पाथ टू प्रॉफिटेबिलिटी उसी को देखना चाहता है कि मार्जिन कितने सुधरे हैं और पैट पर इस वक्त क्या ब्लिंकिट का जो लॉस दिख रहा था वो कितना हद तक अब कवर अप होता हुआ दिख रहा है। और भी डिटेल्स जो आएंगी हम आपके सामने लाएंगे। और जोमैटो अच्छा चल भी चुका है पचासी के पास, इनफैक्ट अब भी इससे रिजल्ट्स पर रिएक्ट कर रहा है, एक सवा एक परसेंट की तेजी है। क्विकली एक बार रिएक्शन ले लेते हैं जोमैटो पर भी और साथ ही कुछ बी टी एस टी ट्रेड्स भी डिस्कस करते हैं। Kshitij, quickly recovery trades clearly दिख रहे हैं बाजार में, आपने उन्नीस चार सौ के पास अब निफ्टी आ चुका है, इनफैक्ट क्रॉस कर चुका है। लगभग सौ पॉइंट की रिकवरी आपको निफ्टी में दिखी है पिछले एक घंटे में। कहाँ कहाँ आपको रिकवरी ट्रेड्स अटेम्प्ट होते हुए दिख रहे हैं जो आप कैरी फॉरवर्ड भी करना चाहेंगे?
आ, बिल्कुल प्रियंका, यहाँ पे देखिए स्टांस मेरा बिल्कुल अभी भी पॉजिटिव ही रहेगा। आने वाले सेशन में हम लोग बाउंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आ, जो मेरी नजर बनी रहेगी वो रहेगी जुबिलेंट फूड वर्क्स के ऊपर। चार्ट स्ट्रक्चर के ऊपर अगर टेक्निकली बात करें तो स्टॉक चार सौ नब्बे चार सौ बानवे के जोन में यहाँ पे ट्रेड करता दिखाई दे रहा है। तो बिल्कुल अगर किसी को यहाँ पे बी टी एस टी ट्रेड लेना है तो Jubilant Food would be my bet to go long from here on. यहाँ पे ट्रेडिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करने की जरूरत है फोर एटी फाइव के नीचे। अपसाइड में मुझे लगता है स्टॉक फोर नाइनटी एट से फाइव हंड्रेड के जोन में एंटर करता दिखाई दे सकता है। जो दूसरा स्टॉक रहेगा वो रहेगा एल टी टी एस का, L and T technological technology services का। स्टॉक में पिछले पंद्रह मिनट में अच्छी खासी तेजी बनती दिखाई दे रही है। स्टॉक ट्रेड कर रहा है लगभग बयालीस सौ के आसपास, अपने ऑलमोस्ट डेज हाइस के आसपास है। तो अगर किसी को बैट लेना है तो एल टी टी एस के ऊपर नजर बना के रख सकते हैं। यहाँ पे ट्रेडिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करने की जरूरत है इकतालीस सौ पचास रुपए के नीचे। अपसाइड में मुझे लगता है स्टॉक बयालीस सौ नब्बे से तिरतालीस सौ के जोन में एंटर कर सकता है। तो L T T S would be my second bet as a B T S T trade.
तो L T T S, L N T technology services, इस पर आपकी नज़र होनी चाहिए। लेकिन जोमैटो के नंबर्स को देखेंगे और बहुत बढ़िया नंबर हम कहेंगे और उसके चलते शेयर देखिए तीन परसेंट साढ़े तीन परसेंट ऊपर आ गया है, क्योंकि घाटे का अनुमान था और दो करोड़ का मुनाफा हुआ है, जिसे कहते हैं सेंटिमेंट का खेल, वो ये आप जोमैटो में देखिए, क्योंकि बाजार की काफ़ी देर दिनों से नज़र है कि कंपनी प्रॉफिटेबिलिटी कब पोस्ट करेगी, कैश फ्लो कब जनरेट करेगी, कम से कम वो अब दिखने के संकेत मिलने लगे हैं। और कंपनी का जो कमिटमेंट था कि हमारी पूरे का पूरा जो फोकस है वो मुनाफे पर होगा, आ, अपने हम खर्चे कम करेंगे, वो साफ साफ नंबर्स में रिफ्लेक्ट होना हम कह सकते हैं कि शुरू हो गया। हालांकि हमने चालीस बयालीस रुपए के भी आंकड़े देखे हैं प्रियंका।
ये तो अच्छे नंबर्स आ गए। इनफैक्ट अभिषेक, मैं इनका प्रीव्यू जो देख रही थी उसमें जोमैटो ने जो पिछले क्वार्टर में गाइड किया था एडजस्टेड एबिटा ब्रेक इवन पे आ जाएगा ब्रेक इन में by end of F Y twenty four estimation. लेकिन आपने यहीं पर अभी देख लिया कि ये जो घाटे के मुकाबले प्रॉफिट में जोमैटो आते हुए, ट्रेड भी डिस्कस कर सकते हैं इनफैक्ट।
हम्म एक सौ छियासी करोड़ के घाटे के मुकाबले दो करोड़ का मुनाफा। दो करोड़ ये नहीं है, आप इसको दो करोड़ बस मत देखिए, आप ये देखिए कि अब जिस चीज पे हमारी नजर थी ना वो चीज कंपनी में हो रही है। आय अब दो हज़ार छप्पन करोड़ से बढ़कर चौबीस करोड़ रुपए के आसपास का आंकड़ा है। एक सौ छियासी करोड़ के घाटे के मुकाबले दो करोड़ का मुनाफा है। अच्छा, जो अनुमान था वो भी एक सौ पचास करोड़ रुपए घाटे का ही था, तो कहीं ना कहीं एक सरप्राइज फैक्टर है जोमैटो के नतीजे में। बाजार के दिग्गज फंडामेंटल एक्सपर्ट अविनाश गोरक्षकर हमारे साथ हैं जोमैटो के नतीजों पर राय देने के लिए। अविनाश जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। जोमैटो, आपसे कई दफा अविनाश जी चर्चा हुई है जोमैटो के नंबर्स को ले जोमैटो को लेकर कि कैश फ्लो कब जनरेट करेगी, उस पर नजर है। कैश फ्लो देखिए अब आने की शुरुआत हो गई है, अब आपका व्यू क्या है इस पर?
नहीं, बिल्कुल। इनफैक्ट अभिषेक, मुझे लग रहा है कि बहुत ही सरप्राइजिंग नंबर है और अगर कैश फ्लो सही में जनरेट हुआ है, कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी वन ऑफ नहीं है, तो मेरे ख्याल से मार्केट्स को ये रिजल्ट्स बहुत पसंद आएंगे। आपने प्रॉफिट का आंकड़ा कुछ दो करोड़ कहा है, आ, मेरे हिसाब से I think अनुमान तो सारे एनालिस्ट का अभी भी घाटे का ही था, बट अगर प्रॉफिट आज आया है और वो भी अगर ऑपरेशनल प्रॉफिट है तो मेरे ख्याल से डेफिनेटली डेफिनेटली इस नंबर को पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड करेगा और शेयर में एक अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। बट मेरे ख्याल से हम थोड़ा और क्लैरिटी और नंबर्स का इंतजार करेंगे। मैनेजमेंट की जो कमेंट्री भी रहेगी रिजल्ट्स के बाद वो भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि ये बहुत ही सरप्राइजिंग नंबर है ना, कोई भी एनालिस्ट मेरे ख्याल से प्रॉफिट का अनुमान तो बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था।
क्या इस लेवल पर, हालांकि हमने देखा है कि ये जो शेयर है हमने पचास रुपए के नीचे के स्तर देखे हैं, वहां से रिकवर करके बहुत स्ट्रांगली ऊपर आया और et now swadesh पर हमारे मैनेजिंग एडिटर निकुंज डालमिया ने भी आपको बताया है कि जोमेटो पर आपकी नज़र होनी चाहिए और जोमेटो आज बढ़िया से ये चल रहा है। फ्रेश बाइंग की सलाह आप इस शेयर में देंगे?
देखिए, मुझे लग रहा है कि पूरी क्लैरिटी आने के बाद ही मुझे लगता है कि इसमें कूदना चाहिए। मेरे ख्याल से अभी तो डेफिनेटली नंबर इनिशियल जो दो करोड़ प्रॉफिट आया है, इससे लग तो रहा है कि टर्न अराउंड जरूर हो चुका है, तो मेरे ख्याल से I think थोड़ा सा निवेश बनता है, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर पूरी क्लैरिटी you know management की कमेंट्री के बाद मिलेगी तो तभी मेरे ख्याल से शायद it will be a better choice to you know पूरी कन्विक्शन के साथ इसमें पोजीशंस बनाने के लिए।
ओके, ठीक है अविनाश सर, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much आज समय देने के लिए और बताने के लिए। थोड़ा आप कमेंट्री के लिए और वेट करेंगे, और क्यों नहीं करना चाहिए, जोमेटो की कमेंट्री भी उतनी ही इंपॉर्टेंस होती है जितनी उसके नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं। तो नंबर में प्रॉफिटेबिलिटी आई दो करोड़ की, इसमें ना आपको एबिटा का नंबर नहीं होगा, मैं वो भी आपको बता देता हूँ, वो भी थोड़ा कम हुआ है। मेरे पास जो जानकारी है वो तीन सौ सात करोड़ का था पिछली बार का, वो घट कर सिर्फ चार करोड़ ही रह गया है। एबिटा लॉस अभी भी ऑपरेशनल लॉस है चार करोड़ का, बट वो बेहद बेहद कम हो गया जो मेरे पास जानकारी है उसके अकॉर्डिंग भी। तो इसलिए जो बाज़ार में सेकंड हाफ यानी कि बिल्कुल क्लोजिंग के समय नंबर्स आए, अदानी एंटरप्राइजेस आप चेक कीजिए एक बार उसके भाव, बाकायदा डेज हाई पे है, पच्चीस सौ का बेस बना था, नंबर हमने कहा कि काफ़ी अच्छे हैं, बाकायदा डेज हाई पे दिखेगा आपको। अदानी पावर इसके नंबर्स आए डेज हाई पे। कर्नाटका बैंक थोड़ी देर पहले इसके नंबर्स आए थे, एक पॉइंट को छोड़ के कर्नाटका बैंक के नंबर्स बेहतरीन थे, आप उसका चेक कीजिएगा अभी परसेंटेज भी साढ़े छः परसेंट ऊपर, दो सौ दस का स्टॉप लॉस था, अब तो ट्रेल करना पड़ा, दो सौ का स्टॉप लॉस था, अब ट्रेल करना पड़ेगा। और एक चौथा है जोमेटो, इन चार के नंबर आधे घंटे के अंदर आए। आप इसको संयोग कहिए या आप इसको प्रयोग कहिए, जो मर्जी कहिए, लेकिन इसने बाज़ार के रिदम को भी थोड़ा सा बदला है। अब आप निफ्टी को सामने एक बार ज़रा दिखा दीजिए, फिर बैंक का क्लोजिंग की तरफ बढ़ेंगी। आप ज़रा निफ्टी और बैंक निफ्टी को दिखाइए एक बार ज़रा स्क्रीन पर। निफ्टी ने आज जो लो टेस्ट किया है वो है दो सौ छियानवे का, उन्नीस हज़ार तीन सौ पाँच सौ के टूटने के बाद दूसरा अहम सपोर्ट था जहां पे बाजार ने अपने आप को रोक लिया। बिल्कुल कल वाली पिक्चर है ये कि लास्ट में जाते जाते आधे घंटे में थोड़ी सी रिकवरी होती है। क्या इसका मतलब है कि बाजार चलने को तैयार है? इसका मतलब है ना, अभी नहीं है, क्योंकि आपने सपोर्ट तो ले लिया लेकिन फोर्स की कमी होती है जो आज भी दिखी। आज आपके पास फोर्स नहीं थी इसलिए आप टूट गए और अभी ये चार सौ पॉइंट की गिरावट से चवालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर बैंक निफ्टी भी क्लोज करने की तैयारी कर रहा है। कुल मिला के मोटा मोटी नंबर्स का इम्पैक्ट जो लास्ट में आया वो भी आज थोड़ी कवरिंग करवाने में हेल्पफुल था। वो भावनाओं से ज़्यादा था, भाव से थोड़ा कम था। आप प्रियंका के पास चलते हैं, वो आपको थोड़ा क्लोजिंग का एक्शन बता देंगे और मेहमानों से कुछ सवाल पूछने होंगे तो वो भी पूछ लेंगे। प्रियंका।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। इनफैक्ट रिकवरी तो एक अच्छी दिखी है, जो आप लो भी बता रहे हैं वहां से उन्नीस तीन सौ को भी हमने तोड़ा, उसके बाद पिछले एक घंटे में ही शार्प आपको एक सौ पॉइंट से ज़्यादा की आपको रिकवरी भी देखने को मिली है। इनफैक्ट आज ही में आपने फोर वीक का लो भी इंट्राडे में टच कर दिया था, लेकिन अब अच्छी रिकवरी के बाद उन्नीस चार सौ के ऊपर अब क्लोज करने की तैयारी कर रहा है बाजार। और इनफैक्ट और बैंक निफ्टी की भी अगर बात करें तो वहां पर भी लगभग चार सौ पॉइंट्स की गिरावट के साथ अब रह गया है, जहां ये साढ़े छह सौ सात सौ पॉइंट्स की गिरावट रह गई। तो आज बड़े कंट्रीब्यूटर्स कहाँ रहे और इनफैक्ट लास्ट our में कहाँ रिकवरी आई है, तो अडानी पैक से, क्योंकि अडानी एंटरप्राइज के नंबर थे, अडानी पोर्ट्स के नंबर थे, यहाँ पर आपको अच्छी मूव दिख रही है। टॉप गेनर्स में अडानी स्टॉक्स हैं, एन टी पी सी में आपको फिर से पावर के कुछ स्टॉक्स फिर से आपको एक्टिव होते हुए दिख रहे हैं, एन टी पी सी जैसे स्टॉक्स में मूव है। आयशर मोटर्स के नंबर्स थे, वहां पर आप देखें डेढ़ परसेंट की तेजी है। और क्योंकि इस पूरे पूरे सेटअप में फार्मा स्पेस तो सबसे बड़ा सेक्टोरल गेन भी रहा है। आज भी आज दिन में देखें बाजार में इतनी वीकनेस थी, कल भी फार्मा काउंटर्स इतने नहीं गिरे थे और आज तो in fact pharma tech top sector bet भी था, वहां से आपको stocks like Divi's lab, Sun Pharma इसके नंबर्स थे। और आपको साथ ही मिड कैप में औरोबिंदो फार्मा, एलेम्बिक, लॉरस जैसे काउंटर्स जहां अच्छी मूव दिख भी रही है। I T के काउंटर्स में भी कई कई सारी अच्छी मूव्स आपको दिख रही है। एल टी आई माइंट्री की आप बात करें वो इस वक्त आपको प्लस दिख रहा है। तो रिकवरी ट्रेड क्लियरली आपको बाजार में दिखाई दे रहा है और उस स्ट्रेंथ में पार्टिसिपेट करने में जो बड़ी स्ट्रेंथ है वो फार्मा की है ही, साथ ही आपको कुछ और सेलेक्टिव ऑटो सामने निकल कर आए हैं, अडानी पैक, मेटल के कुछ सेलेक्टिव काउंटर्स निकल कर आ रहे हैं और पावर जहां ऑलरेडी स्ट्रेंथ है, इनहेरेंट स्ट्रेंथ है ही, सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग थी, वहां पर आपको फिर से एन टी पी सी जैसे स्टॉक्स, पावर ग्रिड जैसे स्टॉक्स में मूव आपको दिख रही है। अपोलो कई दिनों की गिरावट के बाद अब एटलीस्ट रुकना गिरना रुक गया है, flat to flat to positive इस वक्त ट्रेड कर रहा है अडानी अपोलो का स्टॉक। लेकिन अभी भी थोड़ी सी पेन आपको यूपीएल के स्टॉक में दिख रही है। यहाँ स्विंग मिला, दो तीन बार स्विंग मिला, लेकिन फिर उसके बाद वो गेन्स इरोड भी हुए हैं।
तीन परसेंट की गिरावट यूपीएल में। टाइटन के नंबर्स थोड़े डिसअपॉइंटिंग थे, स्ट्रीट के एक्सपेक्टेशन से कमजोर थे और इसके चलते आपने देखा ढाई परसेंट का कट वहां दिखा है। क्रूड डेरिवेटिव्स का ट्रेड पेंट स्टॉक्स में आपको क्लियरली दिखा है। कंसाई नेरोलैक, एक्सो नोबल इनके नंबर्स थे, इंडिगो इनके नंबर्स थे और इनफैक्ट इंडिगो पेंट्स इनके नंबर्स, और आप देखें इनमें मूव भी आपको मिली है। लेकिन at the same time producers में आपको ट्रेड थोड़ा नेगेटिव शॉर्ट साइड का दिख रहा है। ओ एन जी सी वीक हो रहा है दो तीन दिन से, आप देखें एक परसेंट की गिरावट वहां पर भी देखने को मिल रही है। Banks mid cap P S U bank से पार्टिसिपेशन जरूर दिख रही है आपको, कैनरा बैंक हो, बैंक ऑफ इंडिया और इनफैक्ट यहाँ uh, कुछ ऐसे बैंक्स जिनमें मिड कैप पीएसयू बैंक्स में प्रीमियम हुआ है, लेकिन लार्ज कैप बैंक से अभी पार्टिसिपेशन नहीं है। और अभी फिलहाल वीकनेस में जो पहली रिकवरी भी आई है उनमें आपको कुछ स्टॉक्स तो बैंक्स के दिखे हैं, लेकिन बड़ी स्ट्रेंथ अभी फिलहाल बैंक्स पे कन्विक्शन वो नहीं आ रहा है। जाते जाते जो हमें इस काउंटर्स दिख रहे हैं जहां ज्यादा वीकनेस दिख रही है उसमें फाइनेंस के कुछ काउंटर्स में बजाज फाइनेंस जैसे काउंटर्स हैं। मिड कैप की भी एक बार बात करें तो वहां पर जो काउंटर्स आज मूव कर रहे हैं, ऑफकोर्स डिक्सन जैसे काउंटर्स जहां खबर आई इंपोर्टेड लैपटॉप्स पे बैन के चलते, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग थीम में ई एम एस कैटेगरी में है, वहां पर फायदा डिक्सन को मिलता हुआ दिखाई दिया। जो स्ट्रेंथ के साथ सुबह से जिस स्पेस में स्ट्रेंथ थी फाइनेंस में, पूनावाला फिनकॉर्प वहां स्ट्रेंथ आपको दिखी, डिक्सन दूसरा काउंटर है। टायर स्टॉक्स फिर से आपको एक्टिव दिख रहे हैं, चाहे वो एम आर एफ हो, अपोलो टायर हो, वहां पर स्ट्रेंथ दिख रही है। और ऑफकोर्स फार्मा काउंटर्स हैं, जी में काउंटर में मूव है, फार्मा के काउंटर्स में हमने अभी थोड़ी देर पहले बात भी की। और क्लोजिंग सॉफ्टनेस जहां है गुजरात गैस नंबर्स के बाद गुजरात प्रॉपर्टी जैसे स्टॉक्स में आपको सॉफ्टनेस दिख रही है। तो ओवरऑल आज बाजार ने डराया भी, लेकिन at the same time recovery भी ट्रेड अटेम्प्ट हो रही है। उन्नीस तीन सौ से बात हो रही थी, यहाँ से सपोर्ट लेके बाउंस कर सकता है, जो अभी अब फिलहाल दिखा भी है। लेकिन ओवरनाइट किस तरह के क्यूज ग्लोबल मार्केट्स में देखते हैं, क्या फर्दर यू एस मार्केट्स में कुछ सेलिंग दिखेगी, देखना होगा। और दूसरे और मार्केट्स किस तरह से रिएक्ट करती है और कल हम क्या क्यूज लेंगे ग्लोबल मार्केट से, इसे वॉच आउट करना होगा। लेकिन फिलहाल एक्सपायरी जो आज, क्योंकि एक्सपायरी का भी मूव था तो आपने यहाँ देखा कि बाजार में हमने नीचे के लेवल्स देखे, लेकिन लेवल से रिकवर भी हुआ है मार्केट। नए वीक की एक्सपायरी के लिए कल से तैयारी होगी और कौन से स्पेसेस बाउंस बैक करेंगे इस पे कल रिएक्ट करेंगे। आज सारे एक्सपर्ट्स का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने आज समय दिया और ये स्ट्रैटेजी हमारे साथ शेयर करी। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन अगला शो आप मनीष के साथ रखिए। नमस्कार।